हम पंछी उन्मुक्त गगन के कवि शिवमंगल सिंह सुमन, Jharokha चैनल के नन्हा स्कूल कार्यक्रम में हम आप सभी का स्वागत करते हैं। हमें यह बताते हुए खुशी हो रही है कि हमने नन्हा स्कूल कार्यक्रम छोटे बच्चों की कक्षाओं के लिए हिंदी भाषा के पाठों पर बनाया है। नर्सरी, प्राइमरी और मिडिल स्कूल की कक्षाओं यानी कक्षा एक से लेकर कक्षा आठ तक के बच्चों के लिए इसे तैयार किया गया है। कक्षा सात के लिए सीबीएसई के पाठ्यक्रम में शामिल पुस्तक वसंत भाग दो का पहला पाठ इस बार लिया जा रहा है। पाठ का शीर्षक है, हम पंछी उन्मुक्त गगन के। इस कविता के कवि हैं शिवमंगल सिंह सुमन। तो आइए चलिए सबसे पहले कविता का पाठ करते हैं।
हम पंछी उन्मुक्त गगन के पिंजरबद्ध ना गा पाएँगे, कनक तीलियों से टकराकर पुलकित पंख टूट जाएँगे। हम बहता जल पीने वाले मर जाएँगे भूखे प्यासे। कहीं भली है कटुक निबोरी कनक कटोरी की मैदा से, स्वर्ण श्रृंखला के बंधन में अपनी गति उड़ान सब भूले, बस सपनों में देख रहे हैं। तरु की फुनगी पर के झूले, ऐसे थे अरमान की उड़ते नील गगन की सीमा पाने, लाल किरण सी चोंच खोल चुगते तारक अनार के दाने, होती सीमाहीन क्षितिज से। इन पंखों की होड़ा होड़ी या तो क्षितिज मिलन बन जाता, या तंती सांसों की डोरी। नीड़ न दो चाहे टहनी का आश्रय छिन्न भिन्न कर डालो, लेकिन पंख दिए हैं तो आकुल उड़ान में विघ्न न डालो।
कविता का पाठ कर लेने के बाद आइए अब हम इस कविता के कठिन शब्दों के सरल अर्थों को जान लेते हैं। पंछी यानी पक्षी, उन्मुक्त यानी खुले, गगन यानी आसमान, पिंजरबद्ध यानी पिंजरे में बंद, कनक तीलियों यानी सोने की पट्टियाँ, पुलकित यानी प्रसन्न, कटुक यानी कड़वी, निबोरी यानी नीम का फल, कनक कटोरी यानी सोने की कटोरी, स्वर्ण श्रृंखला यानी सोने की जंजीर, तरु यानी पेड़, फुनगी यानी सबसे ऊपर वाली डाली, अरमान यानी मन की इच्छाएँ, नील गगन यानी नीला आकाश, तारक यानी तारों जैसे दिखने वाले, सीमाहीन यानी जिसकी कोई सीमा न हो, क्षितिज यानी आसमान और धरती जहाँ पर मिलते हुए से दिखाई देते हैं, होड़ा होड़ी यानी प्रतियोगिता, डोरी यानी रस्सी, नीर यानी घोंसला, आश्रय यानी जगह, छिन्न भिन्न यानी अलग अलग, आकुल यानी बेचैन, विघ्न यानी बाधा। तो ये थे इस कविता के शब्दार्थ। हम कविता पर आधारित प्रश्नों के उत्तर करेंगे। प्रश्न पहला, हर तरह की सुख सुविधाएँ पाकर भी पक्षी पिंजरे में बंद क्यों नहीं रहना चाहते?
हर प्रकार की सुख सुविधाएँ पाकर भी पक्षी पिंजरे में इसलिए बंद नहीं रहना चाहते, क्योंकि वे तो खुलकर उड़ने वाले प्राणी हैं। पिंजरे में बंद कर देने से उनकी स्वतंत्रता चली जाती है, वे आज़ाद रहना चाहते हैं। प्रश्न दूसरा, पक्षी उन्मुक्त रहकर अपनी कौन कौन सी इच्छाएँ पूरी करना चाहते हैं? उत्तर, पक्षी उन्मुक्त रहकर अपनी जिन इच्छाओं को पूरा करना चाहते हैं वे इस प्रकार हैं। पहला, वे खुले आसमान में उड़ना चाहते हैं। दूसरा, वे पेड़ की सबसे ऊपर वाली शाखा को झूला बनाकर झूलना चाहते हैं। तीसरा, वे आकाश को छूना चाहते हैं। चौथा, वे अनार के उन दानों को खाना चाहते हैं जो सितारों जैसे दिखते हैं। पांचवा, वे क्षितिज के साथ अपने पंखों की उड़ान की प्रतियोगिता करना चाहते हैं। छठवां, वे चाहते हैं कि कोई उनकी उड़ान में बाधा न डाले। प्रश्न तीसरा, भाव स्पष्ट कीजिए। या तो क्षितिज मिलन बन जाता या तंती सांसों की डोरी। इस पंक्ति का भाव यह है कि एक उन्मुक्त पक्षी यही चाहता है कि जब उसे पंख मिले हुए हैं वह वह स्वतंत्रतापूर्वक आसमान में उड़े, वह आकाश और क्षितिज तक पहुँचने की प्रतियोगिता करे, इस प्रतियोगिता में जीतकर अपने लक्ष्य को पाले या फिर अपने प्रयासों को पूरा करने में प्राण ही गंवा दे। अब हम करेंगे कविता से आगे वाले भाग के प्रश्न। प्रश्न पहला, कई लोग पक्षी पालते हैं, पक्षियों को पालना उचित है अथवा नहीं? अपने विचार लिखिए। उत्तर, पक्षियों को पालना किसी भी तरह से उचित नहीं कहा जा सकता। वे भी वैसे ही प्राणी हैं जैसे कि हम। क्या हम पिंजरे में रहना को पसंद करेंगे? नहीं करेंगे। इसी तरह पक्षियों की स्वतंत्रता को भी हम समाप्त नहीं कर सकते। प्रकृति ने उन्हें पंख दिए हैं, उन्हें पेड़ पौधों पर रहने वाला प्राणी बनाया है, इसलिए उन्हें उनके प्राकृतिक आवास में ही रहने देना चाहिए और दूर से ही उनकी सुंदरता तथा वाणी का आनंद लेना चाहिए। क्या आपने या आपकी जानकारी में किसी ने कभी कोई पक्षी पाला है? उसकी देखरेख किस प्रकार की जाती होगी? लिखिए। नहीं, हमने कभी कोई पक्षी नहीं पाला। हमारे माता-पिता पक्षियों को पालने और उनकी स्वाधीनता को मिटाने के विरुद्ध विचार रखते हैं। हाँ, हमने दूसरों के यहाँ पाले गए पक्षी देखे हैं। वे उसे पिंजरे में रखते हैं, खाने को दाना पानी देते हैं, उसे प्रेम भी करते हैं, पर वह पक्षी उदास रहा करता है। बंदी जीवन किसी को भी प्रिय नहीं होता। प्रश्न दूसरा, पक्षियों को पिंजरे में बंद करने से केवल उनकी आजादी का हनन ही नहीं होता, अपितु पर्यावरण भी प्रभावित होता है। इस विषय पर दस पंक्तियों में अपने विचार लिखिए। उत्तर, हम इस बात से सहमत हैं कि पक्षियों को पिंजरे में बंद करने से केवल उनकी आजादी का हनन ही नहीं होता, अपितु ऐसा करने से संपूर्ण पर्यावरण भी प्रभावित होता है। यदि हम अपनी स्वतंत्रता का सम्मान करते हैं तो हमें प्रत्येक प्राणी की स्वतंत्रता का भी सम्मान करना चाहिए।
पक्षी एक स्वतंत्र प्राणी है, वह पेड़ों पर बसेरा करता है, पर्यावरण को संतुलित करता है, वह उन कीड़ों को खा लेता है, जो फ़सलों और मनुष्यों को नुकसान पहुंचाते हैं या किसी तरह का रोग फैलाते हैं। वह बीजों का प्रसार भी करता है और इस तरह वन क्षेत्र तथा हरियाली को बढ़ाता है। पेड़ हमें प्राणवायु देते हैं। चलिए अब हम अनुमान और कल्पना वाले भाग के प्रश्न करते हैं। प्रश्न पहला, क्या आपको लगता है कि मानव की वर्तमान जीवन शैली और शहरीकरण से जुड़ी योजनाएँ पक्षियों के लिए घातक हैं? पक्षियों से रहित वातावरण में अनेक समस्याएँ उत्पन्न हो सकती हैं। इन समस्याओं से बचने के लिए हमें क्या करना चाहिए? उक्त विषय पर वाद विवाद प्रतियोगिता का आयोजन कीजिए। हमें ऐसा लगता है कि मानव की वर्तमान जीवन शैली और शहरीकरण से जुड़ी योजनाएँ पक्षियों के लिए घातक है। शहरीकरण के कारण पेड़ पौधे काटे जा रहे हैं। इससे पक्षियों का रहवास मिट रहा है। कारखानों के धुएँ और वहाँ उत्पन्न होने वाली गैसों के कारण पक्षियों का प्राकृतिक वातावरण जहरीला हो रहा है। जंगलों को काटकर नगर बसाए जा रहे हैं। इससे पर्यावरण बिगड़ रहा है। इसी को आधार बनाकर आप अपनी कक्षा में वाद विवाद प्रतियोगिता का आयोजन कर सकते हैं। प्रश्न दूसरा, यदि आपके घर के किसी स्थान पर किसी पक्षी ने अपना आवास बनाया है और किसी कारणवश आपको अपना घर बदलना पड़ रहा है तो आप उस पक्षी के लिए किस तरह के प्रबंध करना आवश्यक समझेंगे? लिखिए उत्तर। ऐसी स्थिति में हम उस पक्षी के लिए निम्नलिखित प्रकार के प्रबंध करना आवश्यक समझेंगे। पहला, उन घोंसलों को सुरक्षित कर दें। दूसरा, जो परिवार उस घर में रहने आ रहा हो, उससे घोंसलों की सुरक्षा करने के लिए अनुरोध करेंगे। तीसरा, ऐसा प्रबंध भी करेंगे कि जब तक घोंसलों में अंडों से बच्चे न निकल आए, तब तक घोंसलों को न छेड़ा जाए। और अब भाषा की बात। भाग वाले प्रश्न करते हैं। प्रश्न पहला, स्वर्ण श्रृंखला और लाल किरण सी में रेखांकित शब्द गुणवाचक विशेषण है। कविता से ढूंढकर इस प्रकार के तीन और उदाहरण लिखिए। उत्तर, कनक तीलियाँ, खानक कटोरी, तारक अनार। प्रश्न दूसरा, भाखा प्यासे में द्वंद्व समास है। इन दोनों शब्दों के बीच लगे चिन्ह को सामासिक चिन्ह कहते हैं। इस चिन्ह से और का संकेत मिलता है, जैसे भूखे प्यासे यानी भूखे और प्यासे। इस प्रकार के दस अन्य उदाहरण खोजकर लिखिए। प्रकार के दस अन्य उदाहरण खोजकर माता पिता यानी माता और पिता, आना जाना यानी आना और जाना, रात दिन यानी रात और दिन, लिखना पढ़ना यानी लिखना और पढ़ना, इधर उधर यानी इधर और उधर, भाई भतीजा यानी भाई और भतीजा, गाय बैल यानी गाय और बैल, लोहा लंगर यानी लोहा और लंगर, खेल कूद यानी खेल और कूद, लेन देन यानी लेन और देन। अब हम परीक्षा में पूछे जाने वाले तरीके के प्रश्न करेंगे। परीक्षा में कविता की कुछ पंक्तियाँ दी जाती हैं और उन पर आधारित प्रश्न किए जाते हैं।
प्रश्न पहला, निम्नलिखित पद्यांश को पढ़कर उचित विकल्प चुनकर उत्तर दीजिए। हम पंछी उन्मुक्त गगन के पिंजरबद्ध नगा पाएँगे, कनक तीलियों से टकराकर पुलकित पंख टूट जाएँगे। पहला प्रश्न, पंछी कहाँ के हैं? अ, उन्मुक्त चमन के, ब, उन्मुक्त गगन के, स, उन्मुक्त वतन के, द, उन्मुक्त वन के। सही उत्तर है ब, उन्मुक्त गगन के। प्रश्न दूसरा, पंख कैसे टूट जाएँगे? अ, पेड़ से टकराकर, ब, घरों से टकराकर, स, सोने की तीलियों से टकराकर, द, दीवारों से टकराकर। सही उत्तर है स, सोने की तीलियों से टकराकर। प्रश्न तीसरा, पिंजरबद्ध का क्या अर्थ है? अ, पिंजरे में बंद, ब, पिंजरे में बंधा, स, पिंजरे से बड़ा, ड, पिंजरे से छोटा। सही उत्तर है अ, पिंजरे में बंद। प्रश्न चौथा, काव्यांश में कौन बोल रहा है? अ, पिंजरा, ब, मनुष्य, स, गगन, द, पक्षी। सही उत्तर है द, पक्षी। निम्नलिखित पद्यांश को पढ़कर उचित विकल्प चुनकर उत्तर दीजिए। हम बहता जल पीने वाले मर जाएँगे भूखे प्यासे, कहीं भली है कटुक निबोरी, कनक कटोरी की मैदा से। प्रश्न पहला, पक्षी कैसा जल पीते हैं? अ, बहता जल, ब, घरों में रखा जल, स, सड़ा जल, द, गंदा जल। सही उत्तर है अ, बहता जल। प्रश्न दूसरा, कटुक निबौरी का क्या अर्थ है? अ, नीम की निबौरी, ब, कड़वी निबौरी, स, कटी निबौरी, द, काली निबौरी। सही उत्तर है ब, कड़वी निबौरी। प्रश्न तीसरा, कनक कटोरी का अर्थ है? अ, आटे की कटोरी, ब, कणों की कटोरी, स, सोने की कटोरी, द, कांच की कटोरी। सही उत्तर है सोने की कटोरी। प्रश्न चौथा, मर जाएँगे भूखे प्यासे क्यों? अ, पिंजरे में गुलाम बनकर, ब, अच्छा भोजन न पाकर, स, भोजन समय पर न पाकर, द, थोड़ा सा भोजन पाकर। सही उत्तर है अ, पिंजरे में गुलाम बनकर स्वर्ण श्रृंखला के बंधन में अपनी गति उड़ान सब भूले, बस सपनों में देख रहे हैं तरु की फुनगी पर के झूले। प्रश्न पहला, काहे का बंधन है? अ, लोहे की जंजीर का, ब, चांदी की जंजीर का, स, सोने की जंजीर का, द, तांबे की जंजीर का। सही उत्तर है स, सोने की जंजीर का। प्रश्न दूसरा, पंछी सपने में क्या देख रहे हैं? अ, बंधन, ब, गति, स, उड़ान, द, झूले। सही उत्तर है द, झूले। प्रश्न तीसरा, पक्षी क्या भूल गए? अ, पिंजरा, ब, फुनगी, स, सपने, द, उड़ान। सही उत्तर है द, उड़ान। ऐसे थे अरमान की उड़ते, नील गगन की सीमा पाने, लाल किरण सी चोच खोल, चुगते तारक अनार के दाने। प्रश्न पहला, अरमान क्या थे? अ, काले बादल की सीमा पाना, ब, नीले नभ की सीमा पाना, स, लाल सूरज की सीमा पाना, द, हरे पेड़ की सीमा पाना। सही उत्तर है नीले नभ की सीमा पाना। प्रश्न दूसरा, पंछी कैसी चोच खोलना चाहते थे? अ, अनार सी, ब, तारों सी, स, लाल किरण सी, द, दानों सी। सही उत्तर है लाल किरण सी। प्रश्न तीसरा, पंछी कौन से दाने चुनना चाहते थे? अ, गेहूं के, ब, मक्का के, स, चावल के, द, अनार के। सही उत्तर है द, अनार के। प्रश्न चौथा, अनार के दानों की तुलना किन से की गई है? अ, अरमान से, ब, तारों से, स, नभ से, द, किरण से। सही उत्तर है ब, तारों से होती सीमाहीन क्षितिज से। इन पंखों की होड़ा होड़ी या तो क्षितिज मिलन बन जाता या तंती सांसों की डोरी। प्रश्न पहला, पंखों की होड़ किससे होती? अ, सीमा से, ब, सांसों से, स, हुखी, ड, क्षितिज से, द, डोरी से। सही उत्तर है स, क्षितिज से। प्रश्न दूसरा, क्षितिज कैसा है? अ, सीमाहीन, ब, पंखहीन, स, डोरीहीन, द, सांसहीन। सही उत्तर है अ, सीमाहीन। प्रश्न तीसरा, पंछी के लिए क्या मिलन बन जाता? अ, सीमा, ब, क्षितिज, स, पंख, द, डोरी। सही उत्तर है ब, क्षितिज। प्रश्न चौथा, सांसों की डोरी तनने का अर्थ है? अ, मरना, ब, जीना, स, उड़ना, द, गिरना। सही उत्तर है अ, मरना। नीड़ न दो, चाहे टहनी का आश्रय छिन्न भिन्न कर डालो, लेकिन पंख दिए हैं तो आकुल उड़ान में विघ्न न डालो। प्रश्न पहला, नीड़ का अर्थ होता है अ, घोंसला, ब, पक्षी, स, पेड़, द, टहनी। सही उत्तर है अ, घोंसला। प्रश्न दूसरा, कहाँ का आश्रय तोड़ने के लिए पंछी कह रहे हैं? अ, नीड़ का, ब, पंखों का, स, उड़ान का, द, टहनी का। सही उत्तर है टहनी का। प्रश्न तीसरा, पंछियों की उड़ान कैसी है? अ, व्याकुल, ब, आकुल, स छिन्न भिन्न, द बेचैन। सही उत्तर है ब आकुल। प्रश्न चौथा, पंख पा लेने पर पंछी क्या चाहते हैं? कोई उड़ने को न कहे, ब कोई पिंजरे में न बंद करे, स कोई उड़ने में बाधा न बने, द कोई पंख न काटे। सही उत्तर है स कोई उड़ने में बाधा न बने। अब हम इसी पाठ पर आधारित अतिलघु उत्तरीय प्रश्नों को करेंगे। प्रश्न पहला, इस कविता का शीर्षक क्या है? उत्तर, इस कविता का शीर्षक है हम पंछी उन्मुक्त गगन के। प्रश्न दूसरा, इस कविता के कवि का नाम बताइए। उत्तर, इस कविता के कवि का नाम है शिवमंगल सिंह सुमन। प्रश्न तीसरा, पक्षी कैसा जीवन जीना चाहते हैं? उत्तर, पक्षी स्वतंत्र जीवन जीना चाहते हैं। प्रश्न चौथा, कनक तीलियां क्या हैं? उत्तर, सोने के पिंजरे की पट्टियां। अब हम लघु उत्तरीय प्रश्न करेंगे। प्रश्न पहला, पिंजरे में पक्षियों को कौन से कष्ट होते हैं? और उत्तर, पिंजरे में पक्षियों को बहुत से कष्ट होते हैं। वे खुले आसमान में उड़ान नहीं भर सकते, नदियों का बहता जल नहीं पी सकते, अपनी स्वतंत्रता खो देते हैं, उनका जीवन नीरस हो जाता है। प्रश्न दूसरा, पक्षियों के सपने और अरमान क्या हैं? उत्तर, पक्षियों के सपने और अरमान है कि वे वृक्ष की सबसे ऊंची फुनगी पर बैठकर झूला झूले, वे आकाश की सीमा तक उड़े, फिर चाहे उनके प्राण ही क्यों न चले जाएं। प्रश्न तीसरा, पक्षी मनुष्यों से क्या आशा रखते हैं? उत्तर, पक्षी मनुष्यों से आशा रखते हैं कि उन्हें पिंजरे में बंद न किया जाए, प्रकृति ने उन्हें पंख दिए हैं तो उन्हें स्वतंत्र उड़ान भरने दे। प्रश्न चौथा, यह कविता हमें किस बात के लिए प्रेरित करती है? उत्तर, यह कविता हमें इस बात के लिए प्रेरित करती है कि स्वतंत्रता अमूल्य है, उसके बदले में मूल्यवान से मूल्यवान वस्तु भी बेकार होती है। प्रश्न पांचवा, कविता का उद्देश्य क्या है? उत्तर, कविता का उद्देश्य है लोगों को उनकी स्वाधीनता के लिए सचेत करना, जगाना, गुलामी का विरोध करने के लिए लोगों को तैयार करना। और अब हम दीर्घ उत्तरीय प्रश्न करेंगे। प्रश्न पहला, पंछियों को सोने की कटोरी परोसे गए मैदा से नीम की कड़वी निबौरी क्यों भली लगती है? उत्तर, गुलाम जीवन उम्दा भोजन पाकर भी सुखी नहीं हो सकता, जबकि स्वतंत्र जीवन कड़वी चीजें खाकर भी आनंद पा लेता है। स्वतंत्रता कैसी भी हो, गुलामी से हर हाल में बेहतर होती है। प्रश्न दूसरा, कवि ने इस कविता के माध्यम से हमें क्या संदेश देना चाहा है? उत्तर, कवि ने इस कविता के माध्यम से हमें यह संदेश देना चाहा है कि पराधीन व्यक्ति को सपने में भी सुख प्राप्त नहीं हो सकता। स्वाधीन मनुष्य ही अपने सपने और अरमान पूरे कर सकता है। पराधीनता जीवन के सुखों को नष्ट कर देती है।
तो यह था Jharokha चैनल के नन्हा स्कूल कार्यक्रम में कक्षा सात के लिए सीबीएसई के पाठ्यक्रम में शामिल पुस्तक वसंत भाग दो का पहला पाठ। हम पंछी उन्मुक्त गगन के कवि शिव मंगल सिंह सुमन के इस गीत के हमने शब्दार्थ, भावार्थ और प्रश्नोत्तर किए। कृपया इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।